Hi guys, welcome to ashish masih cars. आज की इस वीडियो में हम आपको यहाँ पे दिखाने वाले हैं hyundai creta sx variant, जो कि इस गाड़ी का सबसे ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट है। काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन फीचर्स आपको इसके अंदर देखने को मिलते हैं। Alloy wheels, panoramic sunroof, reverse parking camera, touch screen, projector headlights, सभी फीचर्स आपको इस वेरिएंट में यहाँ पे मिलते हैं। तो सारी बातें आज इस वीडियो में हम डिटेल में यहाँ पे करने वाले हैं और डिटेल्ड वॉक राउंड रिव्यू करके मैं यहाँ पे आपको दिखाने वाला हूँ। इस गाड़ी के अंदर आपको मिलता है 1.5 लीटर का MPI 4 cylinder naturally aspirated petrol engine, जो कि प्रोड्यूस करता है double one three B H P की पावर, 143 एन एम का टॉर्क। सेफ्टी के अंदर आपको इस गाड़ी के अंदर दो airbag, ABS, EBD, electronic stability control, traction control, TPMS, ये सभी फीचर्स देखने को मिलते हैं। अभी सबसे पहले हम बात करेंगे इस गाड़ी की फ्रंट प्रोफाइल के बारे में। तो जब आप गाड़ी को फ्रंट से देखते हैं तो काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन ये गाड़ी आपको देखने को मिलती है, क्योंकि 5 सीटर के अंदर एक फुल साइज़ की गाड़ी है यहाँ पे आप लोगों के लिए अवेलेबल है। फ्रंट में यहाँ पे आपको गाड़ी के अंदर एलईडी डीआरएस जो है वो देखने को मिलते हैं और एलईडी प्रोजेक्टर हेडलाइट्स वो मिलती हैं आपको, जो कि ट्राई एलईडी प्रोजेक्टर हेडलाइट्स हैं। नीचे की साइड यहीं पे आपको इंडिकेटर और फॉग लैंप का ऑप्शन देखने को मिलता है। फ्रंट की जो ग्रिल्स हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं सिल्वर फिनिशिंग का, और जो आपकी ग्रे कलर की फिनिशिंग है वो यहाँ पे आपको फ्रंट ग्रिल्स के अंदर देखने को मिलती है। और फ्रंट में यहाँ पे आपको और जो स्किड प्लेट है वो भी आपको यहाँ पे फ्रंट के अंदर देखने को मिलती है। और गाड़ी काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन आपको फ्रंट से देखने को मिलती है। 17 इंच के आपको गाड़ी के अंदर यहाँ पे अलॉय व्हील्स मिलते हैं और जो यहाँ पे आपको टायर प्रोफाइल मिलती है two one five by sixty R seventeen आपको प्रोफाइल मिलती है। चारों ही टायर्स में आपको यहाँ पे जो डिस्क ब्रेक है गाड़ी के अंदर वो देखने को मिलते हैं। बॉडी कलर आपको मिलते हैं O R V Ms with indicator, जिनको आप इलेक्ट्रिकली फोल्ड कर सकते हैं, इलेक्ट्रिकली एडजस्ट कर सकते हैं। और क्रोम फिनिशिंग में यहाँ पे आपको दिए गए हैं door handles with request button. अब आपको दिखाता हूँ गाड़ी की एक साइड प्रोफाइल बिल्कुल। और ऊपर की साइड यहाँ पे आपको देखने को मिलती हैं रूफ रेल्स और जो पैनोरामिक सनरूफ है वो यहाँ पे आपको इसके अंदर दी गई है। और रियर की तरफ अगर हम बात करें
वेल, अब तक तो आप जानते हो that boodmo are the online expert when it comes to spare parts, और इनके पास सारी गाड़ियों के स्पेयर पार्ट्स अवेलेबल हैं, चाहे गाड़ी बनती हो या बननी बंद भी हो गई हो तो स्पेयर पार्ट आपको मिल जाएंगे अपनी गाड़ी के लिए। और एक और बात जो अच्छी है वो ये है कि सेम स्पेयर पार्ट अवेलेबल है डिफरेंट कंपोनेंट मेकर से, यानी कि फ्लेक्सिबिलिटी मिल जाती है आपको प्राइसिंग को लेकर। इनके लेटेस्ट ऑफर्स को जानने के लिए आप जाइए इनकी वेबसाइट पर, या अगर आप वेबसाइट पर नहीं जाना चाहते, फ़ोन से डाउनलोड करना चाहते हैं ऐप, तो iOS device और Android डिवाइस दोनों के लिए अवेलेबल है।
तो रियर में आपको यहाँ पे गाड़ी के अंदर शार्क फिन एंटीना देखने को मिलता है, ये स्पॉइलर दिया गया है और जो हाई माउंट स्टॉप लैंप है वो यहाँ पे आपको गाड़ी के अंदर देखने को मिलता है। बैक ग्लास के अंदर आपको डिफॉगर, वाइपर, वॉशर वो सभी फीचर्स मिलते हैं। और ये इस गाड़ी की है टेल लाइट्स, जो कि आपकी एलईडी टेल लाइट्स है। एसएक्स की यहाँ पे ब्रांडिंग हुई है और बैक बम्पर के अंदर आपको 4 रिवर्स पार्किंग सेंसर्स मिलते हैं। क्रेटा की यहाँ पे आप ब्रांडिंग देख सकते हैं और दोनों ही साइड आपको रिफ्लेक्टर्स मिलते हैं। और अगर हम बात करते हैं इसकी ग्राउंड क्लियरेंस की, तो 190 एम एम की आपको मिलती है ग्राउंड क्लियरेंस। और रियर में भी आप देख सकते हैं जो स्किड प्लेट है उसका यूज़ किया गया है।
50 लीटर्स की आपको गाड़ी के अंदर यहाँ पे दी गई है पेट्रोल फ्यूल टैंक कैपेसिटी, और पेट्रोल के अंदर गाड़ी यहाँ पे क्लेम करती है 14 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज हाईवे के ऊपर। तो ये सभी फीचर्स थे इसके एक्सटीरियर से रिलेटेड। अब चलते हैं इंटीरियर की तरफ। उससे पहले आपको की दिखाता हूँ। इस तरीके की फिनिशिंग में आपको की मिलती है, जो कि आपकी यहाँ पे आप देख सकते हैं। यहाँ पे आपको गाड़ी के अंदर जो है कीलेस एंट्री मिलती है, चार बटन्स यहाँ पे मिलते हैं और दोनों जो की हैं वो दोनों आपको सेम इसी तरीके की की देखने को मिलती हैं। और ये है गाड़ी का ड्राइवर साइड डोर, आप देख सकते हैं ड्यूअल टोन फिनिशिंग में ड्राइवर साइड डोर है। नीचे की साइड आपको स्पीकर, बोतल होल्डर का स्पेस, डोर पॉकेट का स्पेस, वो सभी चीज़ें यहाँ पे मिलती है। और इस तरीके की फिनिशिंग में आपको यहाँ पे दिया गया है गाड़ी का इंटीरियर। तो अभी इंटीरियर के बारे में भी डिटेल में यहाँ पे बात करेंगे। तो ये है इस गाड़ी का ड्राइवर साइड डोर। यहाँ पे आपको चारों ही पावर विंडोज़ के कंट्रोल्स मिलते हैं। जो आपका ड्राइवर साइड ग्लास है वो आपका वन टच डाउन है, वन टच अप है। डोर लॉक, अनलॉक, ORVMs को आप इलेक्ट्रिकली फोल्ड यहाँ से कर सकते हैं, इलेक्ट्रिकली एडजस्ट कर सकते हैं। और यहीं पे आपको जो ट्वीटर्स हैं वो देखने को मिलते हैं। और कुछ इस तरीके की फिनिशिंग में आपको यहाँ पे दिए गए हैं गाड़ी के एसी वेंट, जो कि काफ़ी खूबसूरत लगते हैं देखने में। और यहीं पे नीचे आपको एक इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन जो है वो दिया गया है ड्राइवर के राइट हैंड साइड में। यहीं पे आप ट्रैक्शन कंट्रोल ऑन ऑफ कर सकते हैं और हेडलाइट लेवलर जो है वो भी आपको दिया गया है। और ये है इस गाड़ी का स्टीयरिंग, जो कि आपका टिल्ट एडजस्टेबल स्टीयरिंग है, लेदर रैप्ड स्टीयरिंग है, डी कट में आपको ये मिलता है। यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड पे यहाँ पे आपको ऑडियो के कंट्रोल्स, कॉल कनेक्ट, डिस्कनेक्ट, और राइट हैंड साइड पे यहाँ पे आपको MID के कंट्रोल्स दिए गए हैं और क्रूज कंट्रोल जो है वो भी आपको यहीं पे स्टीयरिंग के अंदर मिलता है। और ये इस गाड़ी की MID display है। लेफ्ट हैंड साइड पे आपको RPM meter, right hand side पे स्पीडोमीटर मिलता है। बिल्कुल कॉर्नर में आपको दिया गया है फ्यूल मीटर। सेंटर में आपको दी गई है एक यहाँ पे डिजिटल डिस्प्ले, जिसके अंदर trip A, trip B, average fuel economy, distance to empty, temperature, odometer में गाड़ी कितना चल चुकी है, वो सभी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दिखाता है। साथ ही साथ टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम जो है वो भी आपको गाड़ी के अंदर यहीं पे देखने को मिलता है दोस्तों। तो ये सभी चीज़ें हैं इसकी MID display के अंदर। और ये है इसकी 10.25 इंच की टच स्क्रीन, जिसके अंदर आपको चार स्पीकर्स मिलते हैं, दो ट्वीटर्स इसके साथ आपको दिए गए हैं, Android Auto, Apple CarPlay, Bluetooth, radio, navigation, map, सभी फीचर्स आपको इसके अंदर दिए गए हैं गाड़ी के अंदर। और अभी मैं आपको दिखाता हूँ इसके रिवर्स पार्किंग कैमरा की क्वालिटी। तो जब आप रिवर्स गियर में गाड़ी को डालते हैं तो इस तरीके से कैमरा ओपन होकर आता है और काफ़ी अच्छे से ये यहाँ पे आपको क्वालिटी देखने को मिलती है। और जो आपके स्टीयरिंग की गाइडलाइंस हैं वो भी यहाँ पे आपको इसके अंदर मिलती हैं। तो आप गाड़ी लेफ्ट को लेके जा रहे हैं या राइट को, वो सभी इन्फॉर्मेशन ये यहाँ पे आपको दिखाता है। और अच्छी बात इस टच स्क्रीन के अंदर साथ क्या है कि आपको यहाँ पे फिजिकल बटन्स जो है वो भी मिलते हैं कि आपको रेडियो पे जाना है या आप नेविगेशन ओपन करना चाहते हैं। मतलब नेविगेशन का मतलब है कि यहाँ पे आप अपना जो अपना मेन्यू है वो ओपन करना चाहते हैं। अगर आप मैप ओपन करना चाहते हैं तो आप डायरेक्ट मैप पे आ जाएंगे, मीडिया पे आ जाएंगे। यहाँ से ये सभी इन्फॉर्मेशन ये यहाँ पे आपको दिखाता है।
तो ये सारी चीज़ें हैं और आप इसको यहाँ से ऑफ भी कर सकते हैं, वॉल्यूम आप यहाँ से कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने हिसाब से। नीचे यहाँ पे आपको ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल मिलता है और फिजिकल बटन्स जो है वो उससे रिलेटेड आपको दिए गए हैं। नीचे आपको 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट, एक यूएसबी पोर्ट जो है वो देखने को मिलता है, फास्ट चार्जिंग पोर्ट और वायरलेस चार्जिंग का जो ऑप्शन है वो भी आपको देखने को मिलता है। सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन में ये गाड़ी आपको यहाँ पे देखने को मिलती है। और ये यहाँ पे आपको बटन दिया गया है, अगर आप चलती हुई गाड़ी में इसको अगर प्रेस करेंगे तो आपका यहाँ पे जो कैमरा है उसका रियर का एंगल जो है वो ओपन होकर आएगा। और सेंटर में यहाँ पे आपको दो कप होल्डर्स का स्पेस मिलता है। और ये आपको यहाँ पे दिया गया है आर्मरेस्ट, जिसके अंदर आपको काफ़ी अच्छी खासी स्टोरेज जो है वो भी देखने को मिलती है। और अब आपको दिखाता हूँ इस गाड़ी का ग्लोव बॉक्स। ये इस गाड़ी का ग्लोव बॉक्स है जो कि आपका कूल्ड ग्लोव बॉक्स है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं फोल्डेबल आपको ग्रैब हैंडल्स मिलते हैं। को ड्राइवर साइड आपको काफ़ी बड़े साइज का वैनिटी मिरर और यहाँ पे आपको रूफ में दो एलईडी लाइट्स जो है वो देखने को मिलती हैं। और यहाँ पे आपको दिया गया है सनग्लास होल्डर। ये इसका आईआरवीएम है जो कि आपका मैनुअल आईआरवीएम है। यहाँ पे आपको एसओएस और ब्लू लिंक जो है वो भी इस गाड़ी के अंदर देखने को मिलता है। और ड्राइवर साइड आपको सिर्फ यहाँ पे टिकट होल्डर का स्पेस मिलता है। और ये है इस गाड़ी की काफ़ी बड़े साइज़ की पैनोरामिक सनरूफ और सनरूफ का जो आपको यहाँ पे कंट्रोल्स हैं वो भी देखने को मिलते हैं। तो ये सभी फीचर्स थे Hyundai Creta SX petrol variant के फ्रंट के, यानी कि फर्स्ट रो के। अब चलते हैं सेकंड रो की तरफ और आपको दिखाता हूँ कि सेकंड रो में आपको क्या-क्या चीज़ें यहाँ पे देखने को मिलती हैं। और ये है इस गाड़ी का रियर डोर। रियर डोर में भी आपको यहाँ पे पावर विंडो का जो स्विच है वो देखने को मिलता है। नीचे की साइड स्पीकर, बोतल होल्डर का स्पेस, डोर पॉकेट का स्पेस और जो सनसेट्स हैं वो भी आपको यहाँ पे क्रेटा एस एक्स वेरिएंट के अंदर देखने को मिलते हैं, जो कि काफ़ी बेहतरीन और काफ़ी यूजफुल फीचर है। और ये इस गाड़ी की रियर की सीट है। रियर की सीट आप सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट में फोल्ड कर सकते हैं। दो एडजस्टेबल हेडरेस्ट यहाँ पे आपको दिए गए हैं और यहाँ पे आपको सेंटर में एक आर्मरेस्ट दिया गया है जिसके अंदर दो कप होल्डर्स का स्पेस मिलता है। अभी जो सीट कवर्स हैं वो यहाँ पे इस गाड़ी के अंदर लगाए गए हैं और मैटिंग वगैरह जो है वो सब कुछ कंप्लीट यहाँ पे हो चुकी है। और आप देख सकते हैं जो पैनोरामिक सनरूफ है वो बड़े साइज़ की आपको यहाँ पे देखने को मिलती है। रियर सीट पे जब आप आके बैठते हैं तो यहाँ पे आपको दो एसी वेंट मिलते हैं और एक नीचे आपको फास्ट चार्जिंग का जो ऑप्शन है वो दिया गया है। और अब मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे अभी काफ़ी ज़्यादा धूप हो रखी है और ये कर्टेन्स यहाँ पे ऑन कर रखे हैं तो काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल ये आप लोगों के लिए यहाँ पे हो जाते हैं। जब आप रियर सीट पे बैठते हैं तो कुछ इस तरीके की फिनिशिंग यहाँ पे आपको अपने डैशबोर्ड की देखने को मिलती है। ड्यूअल टोन फिनिशिंग में आपको ये कंप्लीट डैशबोर्ड जो है दोस्तों वो देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी खूबसूरत आपको देखने को मिलता है। और गाड़ी की विड्थ इतनी ज़्यादा है कि तीन अडल्ट जो है वो यहाँ पे इस गाड़ी की रियर सीट पे कंफर्टेबल होकर बैठ सकते हैं। तो ये सभी चीज़ें थी इसकी सेकंड रो से रिलेटेड। अब आपको दिखाता हूँ इस गाड़ी का बूट स्पेस। तो बूट एक्सेस करने के लिए यहाँ पे आपको एक पावर बटन दिया गया है। जैसे आप उसको प्रेस करेंगे तो गाड़ी का जो बूट है वो यहाँ पे ओपन हो जाएगा। 433 लीटर्स का आपको बूट स्पेस मिलता है और काफ़ी बड़े साइज़ की आपको यहाँ पे जो पार्सल ट्रे है दोस्तों वो देखने को मिलती है। और बूट में आपको लेफ्ट और राइट साइड दोनों ही साइड एक्स्ट्रा स्टोरेज जो है वो भी मिलती है। यहीं पे आपको बूट में एक देख सकते हैं हेलोजन लाइट जो है वो भी दी गई है। काफ़ी अच्छे से आप इसके अंदर पाँच बंदों का जो लगेज है कंफर्टेबल होकर गाड़ी के अंदर दोस्तों रख सकते हैं। तो अभी बूट को करते हैं बंद और कंक्लूड करते हैं इस वीडियो को।
तो मैंने आपको यहाँ पे दिखाई hyundai creta SX variant, जिसकी एक्स शोरूम कीमत है 14.380 लाख रुपीज़। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल ashish masih cars को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपको और भी ज़्यादा बेहतर वॉक राउंड रिव्यू या फिर आप कहें ड्राइव रिव्यू वो हमारे चैनल के ऊपर देखने को मिलते हैं। तो जल्दी से ashish masih cars को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपके कोई डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। फिलहाल आज की वीडियो में यही सब बातें थी। वीडियो एंड तक देखने के लिए थैंक यू वेरी मच.